नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। तो UP triple S C P E T 2023 का फॉर्म भरना सीखेंगे यहाँ पर, और पूरा स्टार्टिंग से रजिस्ट्रेशन से लेकर के लास्ट फाइनल सबमिट तक, प्रिंट आउट निकालने तक पूरा आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप करके दिखाएंगे। आपके पास चाहे मोबाइल हो चाहे लैपटॉप हो, आप दोनों से आवेदन कर सकते हैं, बहुत ही ईजिली आवेदन कर सकते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए पूरा लास्ट तक एक बार देख लीजिए बस। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर या तो गूगल या फिर क्रोम पे आपको आ जाना है और इसमें आपको सबसे पहले UPSSSC की ऑफिशियल वेबसाइट को सर्च कर लेना है। तो कुछ इस तरह से आप देखेंगे UPSSSC की ऑफिशियल वेबसाइट का होम पेज ओपन हो चुका है। आपको यहाँ पर एक काम और करना है, अगर आप लैपटॉप से फॉर्म भर रहे हो, डेस्कटॉप से, कंप्यूटर से तो कोई दिक्कत नहीं। अगर आप मोबाइल से फॉर्म भर रहे हो तो आप इसको डेस्कटॉप मोड पे कर लीजिएगा, डेस्कटॉप साइट पे। वैसे भी आप भर सकते हैं जैसे बिना डेस्कटॉप साइट पर किए भी, लेकिन ऐसे आपको ज़्यादा आसान पड़ेगा। फिर इसमें आप स्क्रॉल करके नीचे आ जाएंगे और यहाँ पे आप देखेंगे नीचे लाइव एडवर्टाइजमेंट्स, इसमें जो पहला वाला आप देखेंगे इसी पे आपको क्लिक करना है। ये PET 2023 का आवेदन करने के लिए लिंक है, डायरेक्ट लिंक है, इस वाले लिंक पे आप क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ऊपर कुछ भर्तियों के लिए भी जो नोटिफिकेशन आया था उनको आपको छोड़ देना है, आपको सीधे यहाँ पर आ जाना है नीचे प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट PET। यहाँ पे आपको अगर एडवर्टाइजमेंट को देखना हो तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं, इंस्ट्रक्शन देखना हो तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं और अप्लाई करने के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पर अप्लाई वाले पे क्लिक करते हैं, इस तरह से ये फिर ओपन हो जाएगा और इसमें आप नीचे देखेंगे मिनिमम एज है 18, मैक्सिमम 40 और रिजर्व कैटेगरी के लिए नियमानुसार छूट मिलती है आयु सीमा में। क्वालिफिकेशन आप यहाँ पर देख लेंगे, ट्वेल्थ या फिर उसके ऊपर कुछ भी क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए। और इसके बाद यहाँ पर कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन वाले पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए पूछा गया has the candidate previously applied for PET 2022, क्या आपने PET 2022 के लिए पहले आवेदन किया था? अगर आपने किया था तो आप यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे और अगर आपने नहीं किया था तो आप नो पे क्लिक करेंगे।
आप इसमें किसी और भी भर्ती का जैसे आपने फॉर्म अप्लाई किया हो तो आगे हम इसमें जब करेंगे, अभी देखेंगे इसमें, तो इसमें रजिस्ट्रेशन नंबर मांगता है, ताकि आपकी जो भी डिटेल्स हैं, जो आप डिटेल्स वही रखना चाहते हैं वही डिटेल्स आपकी सेम टू सेम आगे आपकी इस आवेदन में भी आपके काम आ जाता है, आपको दोबारा से नहीं भरना होता है। जैसे हम एक बार यहाँ पर नो करके देख लेते हैं, ताकि जिन लोगों ने 2022 का फॉर्म ना भरा हो तो आपको एक एक आइडिया लग जाएगा कि इसमें आगे क्या शो करेगा, कैसे करना होगा। फिर अब इसमें देखिए लिखा है कि आपका जो डेट ऑफ बर्थ है आपके हाई स्कूल के अनुसार होना चाहिए, इंटरमीडिएट शैक्षिक बोर्ड का नाम, उत्तीर्ण करने उत्तीर्ण करने का वर्ष, रोल नंबर आदि, ये सभी आपको सही से भरना है, या फिर जो भी डिटेल्स आपकी हैं वो सही है पहले वाली। और ये विवरण आपके पास होना चाहिए फॉर्म भरने से पहले। ये जो इंस्ट्रक्शन इसमें यही लिखा है कि ये सभी विवरण आपके पास होने चाहिए। यदि अभ्यर्थी भर्ती प्रक्रिया के किसी भी चरण में अपात्र पाया जाता है तो उसे अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा और उसका अभ्यर्थन रद्द कर दिया जाएगा। जानकारी छिपाने या झूठी सूचना जमा करने से भर्ती के किसी भी चरण में अभ्यर्थन को रद्द कर दिया जाएगा। ठीक है, बाकी चीज़ें आप देख लीजिएगा इसमें। और तो ये सभी विवरण आपके पास होने चाहिए। मान्य ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, और ये ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको आगे भी आपको बनाए रखना है इनको, क्योंकि जो कुछ भी आपको आयोग से सूचना मिलेगी इन्हीं पर मिलेगी। इसके बाद आगे देखिए, इसमें यहाँ पर आप सिंपली क्लिक कर लेंगे आई एक्सेप्ट एबव डिक्लेरेशन, और इसके बाद यहाँ पे आप एक्सेप्ट पे क्लिक कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर आपको पूरी डिटेल्स भरनी पड़ेगी, क्योंकि आपने नो किया था कि हम पीईटी 2022 के लिए हमने फॉर्म आवेदन नहीं किया है, तो आपको ये पूरी डिटेल भरनी होगी। अभी हम यस करके फिर दिखाएंगे आपको करके कि उसमें कैसे भरना है। आप लोग परेशान मत होइएगा, जिन लोगों ने पेट 2022 के लिए पहले आवेदन किया था तो अभी हम उसी हिसाब से करेंगे। एक बार पहले देख लेते हैं कि जिन लोगों ने आवेदन नहीं किया था उनको कौन कौन सी डिटेल कैसे कैसे भरनी होगी। सभी डिटेल्स आप कैपिटल लेटर में भरिएगा। कैंडिडेट का नाम टेंथ के सर्टिफिकेट के आधार पर, father's name, sorry father's name, इसके बाद मदर्स नेम, इसके बाद फिर क्या आप उत्तर प्रदेश के डोमिसाइल हैं, अगर आप उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं तो आप इसमें यस कर देंगे। होम स्टेट आपका, home district category, mobile number, gender, date of birth, email ID, क्या आप मैरिड हैं, employment details, please select any one of the below items applicable to you, कि आप कभी एम्प्लॉयड नहीं हुए हैं उत्तर प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट जॉब में, या फिर आप एक्स एम्प्लॉई हैं, या फिर आप वर्तमान में एम्प्लॉई हैं। तो इस हिसाब से इस हिसाब से आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो ज़्या-, तो ज़्यादातर लोग यहाँ पर एम्प्लॉय नहीं होंगे पहले के, अगर आप एम्प्लॉय होंगे तो आपको फिर उसी हिसाब से सेलेक्ट करना होगा। जैसे मान लीजिए आप किसी भर्ती में सेलेक्टेड हैं और आगे आप चाहते हैं कि हम कुछ किसी हायर ग्रेड पे की जो भर्ती आएंगी यूपी ट्रिपल एस एस उसमें आवेदन करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा एम्प्लॉय आप उत्तर प्रदेश।
फिर आगे देखिए, additional age relaxation other than above reasons, caste, category, sub category, service duration etcetera, are you claiming any additional age relaxation. ठीक है, तो अगर आपको यस करना होगा तो आप यस कर सकते हैं। जैसे इसमें आप देखेंगे कुछ लोगों को, अ, भारांक वगैरह मिल जाता है, वेटेज मिल जाता है, तो उस हिसाब से भी उनको आयु सीमा में छूट मिल जाती है, मतलब आपके कास्ट और सब कास्ट के अलावा, तो आपको यहाँ पर यस करना होगा, अदरवाइज़ नहीं। फिर नीचे देखिए आपके आपको अपने हाई स्कूल की डिटेल भरनी होगी, बोर्ड का नाम, passing year, roll number, percentage system या ग्रेड सिस्टम जो भी है आपको पहले वो सिलेक्ट कर लेना होगा और उसी हिसाब से आपको फिल करना होगा। अगर आपका ग्रेड सिस्टम होगा तो आप ग्रेड सिस्टम सेलेक्ट कर लेंगे, अगर आपका परसेंटेज वाला होगा तो परसेंटेज वाला आप सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आगे आपको अपने ऑब्टेंड मार्क्स, टोटल मार्क्स, इसी तरह से ट्वेल्थ का भी। और सबसे पहले आप यहाँ पर यस कर लेंगे सेलेक्ट में कि आप बारहवीं पास हैं, और उसी तरह से बाकी डिटेल्स आपको यहाँ पर भी भरनी होगी। कुछ यहाँ पर एडिशनल चीज़ें भी आपको भरनी होगी, जैसे certificate, roll number, issue date. Sorry, यहाँ पर ये ट्वेल्थ वाला हो गया और इसमें यहाँ पर इंटरमीडिएट वाला हो गया। फिर यहाँ पर आपको ये भरना था बैचलर वाला नीचे यहाँ से, और इसके अलावा अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो आप उसकी भी डिटेल्स भर सकते हैं। और फिर यहाँ पर जो है कैप्चा कोड आप फिल कर देंगे और यहाँ पर सबमिट कर देंगे। तो यहाँ पर इस तरह से रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन अगर आप पी पी ई टी दो हज़ार बाईस, पेट दो हज़ार बाईस में अगर आपने ऑलरेडी आवेदन किया हुआ है तो उसके रजिस्ट्रेशन नंबर के आधार पर हम कैसे आवेदन करेंगे वो आपको यहाँ पर दिखाने वाले हैं। तो इसके बाद का जो भी स्टेप होगा वो लगभग सभी के लिए समान होगा, लेकिन जो लोग पहले से आवेदन किए होंगे पेट 2022 उनको आगे भी कुछ अपनी डिटेल्स अलग से अपलोड नहीं करनी होगी। जैसे फ़ोटो है, सिग्नेचर है, एड्रेस है, ये सभी डिटेल्स आपकी ऑटोमेटिकली आ जाएंगी। और जो लोग पहली बार आवेदन कर रहे होंगे आपको सभी डिटेल्स अपनी भरनी होगी। तो चलिए हम दोबारा से आपको उसी पेज पर लेकर के आ गए जहाँ से आपको सेलेक्ट करना है कि क्या आपने पी ई टी 2022 के लिए आवेदन किया था, तो आप यहाँ पर यस क्लिक कर देंगे और यहाँ पे प्रोसीड क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको वापस वही काम करना है, I accept above declaration, और यहाँ पे आप I accept पे क्लिक कर देंगे। अब आपको यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर लेना होगा पी ई टी 2022 का, और रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करके यहाँ पे आपको प्रोसीड पे क्लिक करना होगा। तो इतना काम आप सभी कर लीजिएगा, इतना काम मैं करके फिर आपको आगे क्या करना है स्टेप बाय स्टेप उसको आपको करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर लिया है और अभी हम यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करने वाले हैं। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, यहाँ पर प्रिलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट 2022 और यहाँ पर आपका नाम, फादर नेम और यहाँ पर आपका जेंडर और कैटेगरी, कैटेगरी और जेंडर, ये सभी यहाँ पर शो करने लगेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है क्लिक टू अप्लाई।
अभी देखिए जितनी भी डिटेल्स हमने आपको बताई भरने के लिए, जो लोग पीईटी दे नहीं दी होंगे पहले का या पेट 2022 नहीं दी होंगे उनके लिए कि उसमें क्या क्या भरना है, कैसे कैसे भरना है, ऑलरेडी वो चीज़ें बता चुके हैं। तो वो सारी डिटेल्स अब यहाँ पर आपकी ऑटोमेटिकली शो होने लगेंगी पिछली वाली। उसमें जो आपको चेंज करना होगा आप वो चेंज कर सकते हैं जहाँ पर एडिट होने वाला होगा। तो चलिए यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं, क्लिक टू अप्लाई। तो अब यहाँ पर देखिए आपकी पुराने वाले जो भी डिटेल्स होंगी वो शो होने लगेंगे, जैसे आपका नाम, अगर आपको कुछ भी चेंज करना हो आप चेंज कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को। फादर नेम या फिर हस्बैंड नेम चेंज करना हो तो आप चेंज कर सकते हैं। जैसे कोई फीमेल कैंडिडेट हो, पहले आप शादीशुदा ना रही हो, आप अब आप शादीशुदा हो, आपको चेंज करना हो, पहले आपने पिता का नाम डाला हो, अब आपको पति का नाम डालना हो तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। मदर्स नेम, डोमिसाइल आप उत्तर प्रदेश, अगर आप हैं तो यस, नहीं तो नो कर दीजिएगा अगर अदर स्टेट वाले आप हैं तो। हैंडीकैप्ड यस या नो जो आपको करना हो इसमें अपने हिसाब से देख लीजिएगा। इसी तरह से ex army, E C O, S S C O, C O अगर आप हैं तो ठीक है, यस, नहीं तो फिर नो कर देंगे आप। इसी तरह से एफ एफ के लिए, इसी तरह से स्किल्ड प्लेयर के लिए। फिर आगे देखिए आप यहाँ पर आपका होम स्टेट शो होने लगेगा, होम डिस्ट्रिक्ट कैटेगरी आपकी शो होने लगेगी। अगर आपने अपनी कैटेगरी जनरल सेलेक्ट किया होगा, उसके बाद अगर आपको ई डब्ल्यू एस लगाना होगा तो आपको इसमें यस करना होगा। अगर आप ई डब्ल्यू एस से फॉर्म नहीं भरना चाहते हैं तो आप यहाँ पर नो कर देंगे। और ध्यान दीजिएगा फिर यही डिटेल्स आप जब आप आगे फॉर्म भरेंगे कोई भी जो पेट 2023 जो भी वैकेंसी जाएंगी तो उसमें यही चीज़ें वहाँ पर शो करेंगे। अगर आपने यस किया होगा तो यस शो करेगा, अगर नो किया होगा तो आपका नो शो करेगा वहाँ पर। इसके बाद देखिए यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल कर लेंगे, यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी फिल कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पर अगर आप मैरिड हैं तो यस, नहीं है तो नो कर देंगे। और यहाँ पर आप employment details please select any one of the below items applicable to you. अभी जो आपको दिखा रहे थे हम कि आप उत्तर प्रदेश की एम्प्लॉय हैं कि नहीं है, कि आप एक्स एम्प्लॉय हैं, उसी हिसाब से आप क्लिक करिएगा इस पर। तो यहाँ पर देखिए हमने सारी डिटेल्स जो और फिल करनी थी एडिशनल हमने फिल कर ली है। अगर आप यहाँ पर O B C, S C, S T category से बिलोंग करेंगे तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन आपको भरने की जरूरत नहीं है। अगर आप यहाँ पे जनरल होंगे तभी आपको यहाँ पर यस या नो करना है ई डब्ल्यू एस वाले में, ठीक है। Mobile number, email I D, employment आप हैं कि नहीं पहले कि या फिर एक्स एम्प्लॉय हैं, जो भी है आप वो फिल करके फिर पेज को स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो नीचे आपको यहाँ पर अगर आप एडिशनल एज रिलैक्सेशन चाहते हैं, जैसे हमने आपको बताया कि कुछ भर्तियाँ ऐसी होती हैं जहाँ पर आपको कुछ अतिरिक्त वहाँ पे भारांक मिल जाता है, तो, तो ही आपको यहाँ पर यस करना है, अदरवाइज आप यहाँ पे नो कर देंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं भरना है हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की डिटेल में, क्योंकि ऑलरेडी आपने पेट 2022 में जो भी डिटेल फिल किया होगा वही सारी डिटेल्स यहाँ पर भी आ जाएंगी। कुछ अगर आपको चेंज करना होगा तो आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन चूंकि ये चीज़ें बदलने वाले तो होती नहीं है, ये चीज़ें तो आपकी सेम रहेंगी अभी भी, तो आपको वही रखना है। मान लीजिए अगर किसी ने कुछ करेक्शन करवाया हो, कुछ भी अगर आपको चेंज करना हो तो आप चेंज कर सकते हैं। फिर इसके आगे देखिए आपको बैचलर का और पोस्ट ग्रेजुएट का अगर आप फिल करना चाहें, अगर आपके पास हो ये डिग्रियाँ तो आप इसको फिल कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पर फिल कर रहा हूँ, इसके बाद फिर आगे आपको बताएंगे। इसमें आपको सबसे पहले आपको यस पे क्लिक करना होगा अगर आप दोनों हैं तो।
इसके बाद फिर बोर्ड या इंस्टीट्यूशन या फिर यूनिवर्सिटी का नाम, ईयर ऑफ पासिंग, सर्टिफिकेट या रोल नंबर और इशू डेट। इसके अलावा परसेंटेज सिस्टम है या फिर ग्रेड सिस्टम है। अगर ग्रेड सिस्टम है तो ग्रेड सिस्टम पे क्लिक करेंगे, परसेंटेज तो परसेंटेज, उसमें आपको फिर अपने मार्क्स फिल करना होगा और टोटल मार्क्स भी फिल करने होंगे, तो ऑटोमेटिकली कितना परसेंटेज है वो आपका निकल करके आ जाएगा। तो चलिए इसको फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने अपना बैचलर डिग्री वाला डिटेल फिल कर लिया है। आप भी इसी तरह से फिल कर लेंगे। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट होंगे तो पोस्ट ग्रेजुएट वाले भी डिटेल्स आपको इसी तरह से फिल करने हैं। इसके बाद पेज को स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और अब आपको यहाँ पर ये वेरिफिकेशन कोड इसमें फिल करना है और यहाँ पे सबमिट कर देना है। अगर कुछ गलती हो तो आप रीसेट करके वापस से आप फिल कर लीजिएगा। प्रीव्यू में जा कर के भी चेक कर लीजिएगा एक बार। अगर आपकी सारी डिटेल्स बिल्कुल सही होंगी तो आपको फाइनली सबमिट कर देना होगा। चलिए यहाँ पर फिल कर लेते हैं ये कैप्चा कोड और यहाँ पर फाइनली सबमिट कर लेंगे। Please confirm for registration. अच्छा, यहाँ पर देखिए एक चीज़ यहाँ पर सेलेक्ट करना छूट गया है कि अगर एडिशनल एज रिलैक्सेशन चाहिए तो यस करेंगे, नहीं चाहिए तो नो करना था। तो वहाँ पे नो करना छूट गया है, तो इसको सबसे पहले नो कर लेते हैं। इसको आपको सेलेक्ट करना था, ये छूट गया था, ठीक है। इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद वापस से आ जाएंगे सबमिट वाले बटन पर। अब यहाँ पर सबमिट कर लेते हैं। प्लीज़ कन्फर्म फॉर रजिस्ट्रेशन, तो आपको यहाँ पर ओके क्लिक कर देना है। अच्छा, यहाँ पर एक बार कैप्चा कोड फिर से फिल कर लेते हैं। और अब यहाँ पे सबमिट कर लेंगे। तो अब यहाँ पर देखिए जो आपने डिटेल्स फिल की हैं वो सभी डिटेल्स अब आपके यहाँ पर आ जाएंगे, उनको आप चेक कर लीजिएगा। एक स्टेप आप कंप्लीट कर चुके हैं रजिस्ट्रेशन नंबर वाला। आपके मोबाइल नंबर पर एक मैसेज भी चला गया होगा कि आप रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, उसमें रजिस्ट्रेशन नंबर लिख करके आया होगा। यहाँ पर भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर शो होने लगेगा। बाकी आप पेज को स्क्रॉल करके नीचे भी आप अपनी डिटेल्स चेक कर लीजिएगा, जैसे उसमें आपने जो जो भी आपने ऑप्शन क्लिक किया था, फिर आगे आपके जो शैक्षिक अर्हता वाले डिटेल्स हैं सभी आप देख लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर फिर से शो होगा और यहाँ पे अब आपको क्लिक करना है click here to proceed for photo and signature upload करने के लिए। अगर आप बिल्कुल नए होंगे तो आपको दोबारा से नए सिरे से अपलोड करना होगा। अगर आपने पहले पी ई टी 2022 के लिए आवेदन किया होगा उसके आधार पर अगर, अगर आप आवेदन कर रहे हैं तो आपको ये फिर से अपलोड नहीं करना होगा, पुराना वाला आपका यहाँ पर शो होने लगेगा। तो क्लिक कर लेते हैं इसी पर। तो ये पेज ओपन होकर के आ चुका है। इसमें वो सबसे पहले ऊपर आपकी कुछ डिटेल्स शो होंगी और उसके नीचे फिर फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए आपसे बोला जाएगा। यहाँ पर देखिए आपके जो इमेज की साइज़ होगी पचास के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, साइन की तीस के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
और इमेज आपकी क्लियर हो, पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो होती है। जो आपको सिग्नेचर अपलोड करना है, इसमें आपको ध्यान ये देना है कि नीचे आपका यहाँ पर हिंदी में पठनीय है, पढ़ने योग्य रीडेबल आपका नाम होना चाहिए और ऊपर यहाँ पे आपका सिग्नेचर, ये आपको एक साथ अपलोड करना है। फ़ोटो अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। अब इसमें देखिए पहले क्या था, यूपी डबल एस एस अगर आपने पहले का आवेदन किया हुआ है तो आपको दोबारा से नहीं करना होता था ये अपलोड, लेकिन यहाँ पर दोबारा से अपलोड करने के लिए दिया गया तो आपको सभी लोगों को दोबारा से अपलोड करना होगा फ़ोटो और सिग्नेचर। यहाँ पर देखिए आपको फ़ोटो और सिग्नेचर आपको कैसे इतने साइज़ में लेकर के आना है, आपके लिए भी एक ऐसा एक समस्या हो जाती होगी, प्रॉब्लम होती होगी। तो उसमें देखिए एक तो ऐप आता है फ़ोटो रिसाइजर करके, आप वहाँ से भी कर सकते हैं, रिसाइज कर सकते हैं। या फिर आप क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए आप फ़ोटो कैप्चर कर रहे हैं मोबाइल से अपने, तो फ़ोटो आप ऐसा कैप्चर करिए कि आपके पेज पे यानी आपके मोबाइल में फ़ोटो इतना छोटा सा इतना देखिए यहाँ पर, फिर बाद में उसको आप क्रॉप करिए, क्रॉप करेंगे ऑटोमेटिकली उसकी साइज़ कम होती चली जाएगी। इसी तरह से इमेज भी आप जब फ़ोटो खींचे तो बीच में यहाँ पर इतने में ही आ पाए केवल, फिर क्रॉप करेंगे उसको सेटिंग में जा कर के उस इमेज को क्रॉप करेंगे तो उसका साइज़ ऑटोमेटिकली कम होता चला जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग बहुत ईजिली फ़ोटो और सिग्नेचर आप लोग अपना तैयार कर सकते हैं अपलोड करने के लिए। बस क्या करना आपको एक थोड़ा सा आप डिस्टेंस से आप कैप्चर कीजिएगा थोड़ा सा, क्योंकि मोबाइल में ऐसे आप खींचेंगे सिंपली तो ज़्यादा उसकी साइज़ होगी। उसको फिर आप जब क्रॉप करेंगे, फ़ोटो थोड़ा दूर से खींच करके जब क्रॉप करेंगे, मैं आपको एक दिखा रहा हूँ करके यहाँ पर, जैसे देखिए हमने हमने यहाँ पर एक इमेज ले कैप्चर कर लिया है, मोबाइल से ही कैप्चर कर लिया है। और अब क्या करेंगे, अभी इसकी साइज़ ज़्यादा है, अब क्या करेंगे, इसको क्रॉप करेंगे। जब क्रॉप करेंगे आप तो बिल्कुल आप जितना इमेज है बस उतने ही आपको रखना है, उतना बार रखना है, अगल बगल का कुछ दिखना नहीं चाहिए। और थोड़ा सा आप इसमें क्रॉप कर लेंगे अच्छे से तो ऑटोमेटिकली इस इमेज की साइज़ कम हो जाएगी। और आपको देख लेना है कि इमेज फ़ोटो की जो साइज़ है पचास के बी से कम आ जाए और जो सिग्नेचर है उसकी साइज़ तीस के बी या तीस के बी से कम आ जाए। बहुत ज़्यादा ब्लर नहीं होना चाहिए फ़ोटो या फिर आपका सिग्नेचर। तो चलिए अब यहाँ पर अपलोड कर लेते हैं फिर फ़ोटो और सिग्नेचर को। सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे फ़ोटो अपलोड करने के लिए और यहाँ पर क्लिक करेंगे सिग्नेचर अपलोड करने के लिए। तो यहाँ पर इस तरह से ऑप्शन आएगा ब्राउज करने के लिए, आप ब्राउज पे क्लिक कर लीजिएगा।
यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान देना है, जब आप फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने जाएंगे तो क्रॉप आप इस तरह से करिएगा, क्योंकि आप देखेंगे यहाँ पर दोबारा से क्रॉप के लिए ऑप्शन दे रहा है, दोनों में ही दोबारा से ऑप्शन देगा। तो थोड़ा सा जैसे मान लीजिए आपका सिग्नेचर इतने बॉक्स में यहाँ पर आ रहा है, तो आप क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा आप इतना क्रॉप करिएगा अपलोड करने से पहले वाला, ठीक है। जब यहाँ पे आप अपलोड करने आएंगे तो इतना क्रॉप आपका और हो जाएगा, तो आपका बस बीच में इतना वाला एरिया ही बचेगा। जैसे जैसे आप यहाँ पर देखेंगे ये हमारा मूल फ़ोटो इतना बड़ा था, लेकिन यहाँ पर क्रॉप में वापस से क्रॉप हो गया। जब हम अपलोड करने जाएंगे तो वहाँ पर वापस से क्रॉप करने के लिए देगा। जैसे आप इसको देख लीजिए फ़ोटो को, जब क्रॉप करेंगे तो इसको आप क्रॉप लगभग इतना करिएगा, इतना, क्योंकि फिर जब आप अपलोड करने जाएंगे तो वहाँ पर फिर से क्रॉप करेगा वो ऑटोमेटिकली। आप नहीं चाहेंगे तो भी आपको वहाँ पर क्रॉप करना होगा, तो वहाँ पर फिर ऑटोमेटिकली ये क्रॉप होकर के लगभग इतने पे आ जाएगा। तो इसको थोड़ा सा आप एडजस्ट करके देखना होगा, हो सकता है एक बार में ना हो तो आप दो बार तीन बार में करके देख लीजिएगा कि बिल्कुल प्रॉपर वहाँ पर क्रॉप होकर के आ जाए। बहुत बिल्कुल छोटा भी यहाँ पर आपका इमेज वहाँ पे क्रॉप होकर के ना बन जाए, कम से कम पासपोर्ट साइज़ का पूरा दिखना चाहिए आपका, शोल्डर आपका थोड़ा सा नीचे का चेस्ट तक आपका दिखना चाहिए और सिर आपका पूरा दिखना चाहिए। जैसे आप यहाँ पर देख लीजिए हमारा सिग्नेचर है, तो हमने क्या किया है कि थोड़ा सा इसका एरिया हमने यहाँ पर बढ़ा लिया है। फिर वहाँ पर जब हम अपलोड करने जाएंगे तो वहाँ पर वापस से क्रॉप करके लगभग इतना ही एरिया वहाँ पर शो करेगा अपलोड करने के लिए। तो हमें कोशिश करना है कि साइज़ भी मेंटेन रहे जितने साइज़ का अपलोड करना है, और सिग्नेचर या फिर फ़ोटो हमारा इमेज हमारा कटना नहीं चाहिए, पूरा पूरा वहाँ पे आना चाहिए क्रॉप होने के बाद। एक बार तो आपको क्रॉप इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि आपको साइज़ उसकी कम करनी है। अगर आप पहले ही साइज़ अगर आप कम कर लेते हैं किसी ऐप के थ्रू तो फिर कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा सा आप बढ़ाइए, ऐसे आप फ़ोटो आपकी लीजिएगा, मतलब उसके उसके अगल बगल का एरिया दिखना चाहिए। फिर आप उसको जो है जूम इन करके या जूम आउट करके आप एडजस्ट कर लेंगे जब आप अपलोड करने के लिए जाएंगे तो, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे लग रहा होगा कि इतना कौन करना जाए करने जाए जा करके हम सीधे साइबर से साइबर कैफ़े से फॉर्म भरवा लें, लेकिन अगर आप थोड़ी सी अगर आप कोशिश करेंगे, सीखना चाहेंगे चीज़ों को, तो आप बहुत ही आसानी से कर लेंगे। एक बार अगर आप कर लेंगे फिर दोबारा आपको यही चीज़ें बहुत अच्छी बहुत आसान लगेंगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने फ़ोटो और सिग्नेचर दोनों ही अपलोड कर लिया है, बस आपको साइज़ का ध्यान रखना है जब अपलोड करने के लिए आप जाएंगे। बाकी यहाँ पर आप थोड़ा सा उसको आप जूम इन जूम आउट करके आप देख लेंगे तो आपका वो साइज़ फिट बैठ जाएगा, उसके लिए आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है। तो अब यहाँ पर हम लोग कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। तो अब इसके बाद ये अगला पेज ओपन होकर के आ गया और, और आप यहाँ पर देखेंगे ये दो पर यहाँ पे टिक लग चुका है। अभी आपको ये तीन डिटेल्स और आपको कंप्लीट करनी है। यहाँ पे आप क्या करेंगे, I declare that I have read the user instructions and detail advertisement, इस पर आप क्लिक कर लेंगे और एक बार फिर से आपकी पूरी डिटेल्स शो होने लगेगी आपके फ़ोटो और सिग्नेचर के साथ में। अब आपको यहाँ पर क्या क्या भरना है केवल उसको आपको यहाँ पर दिखाएंगे, बाकी की डिटेल्स आप अपने चेक कर लेंगे। पूरा स्क्रॉल करके ऊपर नीचे आप करके पूरा चेक कर लीजिएगा कि आपकी सारी डिटेल्स सही हैं और उसमें क्या आपको अब भरना है और जो बाकी रह गया तो उसको भी फिल कर लेते हैं यहाँ पर।
अब यहाँ पर देखिए एज प्रूफ और रेजिडेंस प्रूफ। पहले आप देखेंगे तो ये वाला यहाँ पर अनिवार्य होता था, मैंडेटरी होता था, लेकिन अब आप देखेंगे यहाँ पर ये वाला भी वैकल्पिक है, दोनों ही वैकल्पिक हैं। तो आप चाहें तो इसको अपलोड करिए, आप चाहें तो इसको छोड़ दीजिए। तो हम यहाँ पर इसको छोड़ देते हैं क्योंकि यहाँ पर ऑप्शनल वैकल्पिक है, तो इसको हम छोड़ देते हैं। अब आगे देखिए, इसके बाद जो भरना है, जो देखिए ऑलरेडी भर चुके हैं आप, वो मैं आपको नहीं दिखा रहा हूँ, वो केवल आपको चेक करना है। जो आपको भरना है केवल मैं आपको वो दिखा रहा हूँ इस पेज पर, बाकी ये पूरी डिटेल्स है इस पेज पर, आप ऊपर नीचे करके देख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, अगर आपने दो साल की सर्विस दी है टेरिटोरियल आर्मी में तो आप यहाँ पर यस करेंगे, अदरवाइज़ नो करेंगे। अगर आप N C C B certificate अगर आपके पास है तो आप यहाँ पर यस करेंगे, अदरवाइज़ नो करेंगे। ये जो है आपको प्रेफरेंस मिलता है आगे, जब आपको फ़ायदा मिलता है, कोई फॉर्म भरेंगे, मेरिट में आएंगे तो वहाँ पर आपको फ़ायदा मिलता है इसका। इसके बाद नीचे फिर आपको एड्रेस फिल करना होगा, और अगर आपका परमानेंट और करस्पॉन्डेंस अगर दोनों एड्रेस अगर सेम होगा, यानी आपका अस्थायी निवास और आपका पत्राचार का पता, तो आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे टिक, सही का आप टिक कर देंगे इस पर। और इसके बाद फाइनली आप नीचे आकर के please accept above the declaration, तो आप यहाँ पर यस कर देंगे और यहाँ पर फिर सबमिट का बटन आ जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर एड्रेस फिल कर लेते हैं पूरा, आप भी फिल कर लीजिएगा। इसमें नाम, इसके बाद आपका पिता का नाम या पति का नाम। तो फाइनली हमने एड्रेस फिल कर लिया। उसके बाद फिर देखिए एड्रेस में अगर आप सिटी में हैं तो उसी तरह से एड्रेस भरेंगे, अगर आप विलेज में हैं तो उसी तरह से आप एड्रेस भरेंगे। आप अपना आधार कार्ड देख लीजिएगा, उसमें जो एड्रेस हो ध्यान दीजिएगा, आपके आधार कार्ड में जो एड्रेस जैसे लिखा हो ना बिल्कुल आप सेम वही एड्रेस लिखिए, या फिर जो आप डोमिसाइल बनवाते होंगे निवास प्रमाण पत्र, तो वही सेम एड्रेस यहाँ पर फिल करिएगा, ताकि आपको बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय कोई दिक्कत ना आए। ठीक है, एड्रेस आप फिल कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर यस कर लेंगे और यहाँ पर प्रीव्यू पर क्लिक कर लेंगे। प्रीव्यू में एक बार आप पूरा फॉर्म अपना देखेंगे और फाइनली हम लोग सबमिट कर देंगे। यहाँ पर यस कर देंगे, ओके कर देंगे। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इसको पूरा नीचे, पूरा नीचे कर लीजिएगा आप, ठीक है, पूरा नीचे करके पूरा एक बार आप डिटेल चेक कर लीजिएगा पूरा। इसको स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, पूरा ऊपर तक आप चले जाएंगे स्क्रॉल करते हुए, पूरी डिटेल्स आप एक बार चेक कर लीजिएगा। अगर सब कुछ ठीक हो तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर कैप्चा फिल करेंगे सीधे सीधे, ठीक है। और इसके बाद फिर आप यहाँ पे कर देंगे submit. Please confirm your application details for provisional submission to UPSSSC Lucknow, please ensure that your details are filled correctly, यानी सब कुछ आपने सही सही भरा है, कोई इसमें गलती नहीं है। अब यहाँ पर आप सबमिट करने जा रहे हैं फाइनली। तो अब यहाँ पर देखिए फीस पेमेंट के लिए आएगा, ठीक है। आप सब कुछ फिल कर चुके हैं, पूरी डिटेल्स आपने फिल कर दी। अब आपको यहाँ पर फीस पेमेंट करना है वन एट्टी फाइव रुपीज़ का। तो आप इस पर क्लिक कर लेंगे, click here to pay the required fee, तो क्लिक करते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए लिख करके आ गया काइंड अटेंशन, कृपया ध्यान दें, please view your personal details specially your domicile of state आपका सही हो, कास्ट आपका सही हो। अगर आपको इसमें कुछ भी चेंज करना हो तो आप चेंज कर लीजिएगा, क्योंकि बाद में फिर आपको दिक्कत होगी।
ठीक है। Do you want to change caste category and domicile of your state, अगर यस पे तो यस पे क्लिक करेंगे, नो अगर आपका सब कुछ ठीक है तो आप यहाँ पे नो पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर इस तरह से पेज ओपन होकर के आ जाएगा और आपको यहाँ पर पेमेंट करना है। कैसे फीस पेमेंट करेंगे उसको भी आपको करके दिखाने वाले हैं। आप क्या करेंगे, सिंपली आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिए S B I M O P S पे, और इसके बाद फिर आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे प्रोसीड फॉर पेमेंट, और यहाँ पे आप ओके पे क्लिक कर देंगे। फिर से आपके यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स शो होंगी। आप अपना नाम, फादर या husband name, date of birth, registration number, ये सभी आप चेक कर लीजिएगा और आप पेमेंट करते हैं। इसके बाद प्रोसीड फॉर फी डिपोजिशन, इस पर क्लिक कर लेंगे। वापस से यहाँ पर ओके कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए कई सारे ऑप्शन आ जाएंगे। नेट बैंकिंग से करना है आपको, या कार्ड पेमेंट करना है आपको, या फिर आपको यूपीआई से करना है, या फिर एसबीआई ब्रांच से जाके करना है। तो हम यहाँ पर यूपीआई से करते हैं, ठीक है। आपको जैसे भी सुविधा लगेगा आप वैसे कर लीजिएगा पेमेंट, कार्ड से या फिर कार्ड मतलब एटीएम कार्ड या फिर आपका क्रेडिट कार्ड, डेबिट या क्रेडिट, नेट बैंकिंग तो नेट बैंकिंग से। तो हम यहाँ पर करेंगे यूपीआई से, तो क्लिक कर लेंगे इस पर, सॉरी। अब यहाँ पर देखिए ऊपर कुछ डिटेल्स आपकी फिर से शो होंगी, जैसे आपका नाम यहाँ पर आप फिर से कर लीजिएगा, आपका नाम, ज़िले का नाम, last date of deposit, name of father, address. फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा बीपीए या फिर क्यूआर कोड, जैसे आपको इजी पड़े। तो हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं क्यूआर कोड पर। तो अब यहाँ पर क्यूआर कोड शो होने लगेगा। अब इसको हम स्कैन करके पेमेंट कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए पेमेंट हो चुका है। अब ये देखिए ऑटोमेटिकली आपका इस तरह से प्रोसेस होकर के इस तरह से आएगा कि your transaction status is success, मतलब पेमेंट आपका हो चुका है। तो यहाँ पर ओके क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए ये पेज ओपन होकर के आ जाएगा। फिर से आपका नाम, रजिस्ट्रेशन नंबर, फादर नेम, आप ये सब चेक कर लीजिएगा। और यहाँ पर हम क्लिक करेंगे प्रोसीड फॉर फाइनल सबमिशन, और आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे proceed to download, download and print the application form. या तो आप प्रिंट निकलवा लीजिए प्रिंट आउट तुरंत, या तो आप इसका पीडीएफ आप सेव करके रख लीजिएगा, कभी भी आप प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। और आपके मोबाइल पर भी मैसेज चला जाएगा, मोबाइल नंबर पर आपको मेल भी चला जाएगा कि आपने फाइनली पूरी तरह से सबमिट कर लिया है अपना फॉर्म, कम्प्लीटली आपने फॉर्म सबमिट कर लिया है।
अब यहाँ पे आप सभी देख रहे होंगे सभी यहाँ पर टिक हो चुके हैं, मतलब आपका फॉर्म कम्प्लीटली फिल हो चुका है। एक बार आप फिर से चाहें तो आप इसको स्क्रॉल करके पूरा आप चेक कर लीजिएगा। और नीचे आप देखेंगे तो बिल्कुल लास्ट यहाँ पर इस तरह से लिखा हुआ है current status of application, your application is under processing, यही लिखा आता है शुरू शुरू में। और यहाँ पे आप देखेंगे ये प्रिंट जैसा निशान बना हुआ है, उसी पे आप क्लिक करेंगे प्रिंट आउट भी निकल जाएगा और यहीं से आप पीडीएफ भी सेव कर सकते हैं इसी पर क्लिक करके। फिर यहाँ पे देखेंगे आप सब कुछ आप देख लीजिएगा, दो पेजेज पे होगी तो दोनों पेजेज आपका आना चाहिए। और यहाँ पे देखिए ऑप्शन आएगा, आप क्लिक कर लेंगे जब इस पर तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा सेव एज पीडीएफ, या फिर आप प्रिंट आउट निकलवाना चाहते हैं। अगर आपको पीडीएफ सेव करना तो आप पीडीएफ सेव कर लीजिएगा, अगर आपको प्रिंट आउट निकलवाना हो तो प्रिंट आउट आप यहाँ से निकलवा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर पीडीएफ के रूप में सेव कर रहा हूँ, प्रिंट आउट इसका बाद में निकलवा लेंगे अगर ज़रूरत पड़ेगी तो, क्योंकि आप सभी जानते हैं डीबी के समय ना तो इसके प्रिंट आउट की ना ही पीईटी के स्कोर कार्ड की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, वहाँ पर मांगा नहीं जाता है। तो आपको इसके प्रिंट आउट की आवश्यकता नहीं है, लेकिन आप पीडीएफ जरूर सेव करके रख लीजिएगा। बाकी आपकी अगर इच्छा करें तो आप प्रिंट आउट भी इसका निकलवा के रख सकते हैं। तो फाइनली हम लोग यहाँ पर कंप्लीट फॉर्म सबमिट कर चुके हैं प्रिंट आउट तक। अगर अब आपके मन में कोई भी डाउट हो कैसे फॉर्म भरना है तो आप ज़रूर कमेंट करिएगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपको रिप्लाई करने के लिए। और वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी आप सभी कर सकते हैं, शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और क्लासेज आपको डेली मिल रही है पीईटी के लिए, क्लासेस आप ज़रूर देखते रहिएगा, आपके एग्जाम के लिए आपको बेनिफिशियल साबित होंगे। और हमारी पूरी कोशिश होती है कि आप एक अच्छा स्कोर प्राप्त करें ताकि आने वाले किसी भी भर्ती के लिए आप एलिजिबल रहें। धन्यवाद।